इस पिगी देख दियां को और सुन्दे कानु को मेरा असलाम अलेकुम वेलकम बैक्ट वे चैनल बॉइज आज बहुत स्पेशल रियाक्शन करूंगा मैं और वो रियाक्शन होगी यूगराज सिंग इंडिया का और कायरन पॉला वेस्ट इंडिया का यह जो बैसमन दोनों इ जादा मज़ा आया था मैंने का पॉलाट की बैटिंगे सिक्स अब तक नहीं देखे लेकिन यूवराज के बहुत टाइम पहले देखे थे सो इटल बी लिटल बिट ऑफ मेमरी डाउन दिलें जो कहते है न एक विजट होगा वापस तो विल गोएड चेक डार ओट विदा व अब बताए वह शामत आने वाल यह बहुत जल्द है वह देखे आ आजा देख्ते है कौन की तरह पानी में है ओऐ अधा स्विंग यूज वूज यूज वूज यूज त्सविंग यूज बट इन आक अट उट थे पार्क यहा है खुर्ची कोई धिस फुल इस वीड वोमन किरटर वोमन क्रिकटर रभाई कौन ही एए यह थिख फुल्म फुल्डपर थे विडिग था गूलगतर प्रविड दो ऑडिगर एर एर हाई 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 ही हाई हाई हूँ नदे गॉल्फ स्विंग ओ मीड दे बैट ओड ना होली शिट 111 मीटर चख खान तिंग विडियों डैफिनिटली नहीं मिज्बा के 111 मेटर चब आप मारा था बाई और दुसरी बॉल के लिए आँ रहा है women krikitter बहुता हराiver दुसरी बॉल को मारने के लिए की दुसरी बॉल वडवाने के लिए तुसरी डॉक बहुता है women krikटर वह देख तो ले प्यार से oh yeah, that is a flick of the wrist इतना प्यार से चख्का दिये है भाई, मक्खन लगाके जो बंदा सारी जिनकी फ्लिक करकर के पैदा हुए और बड़ा हुए और उसने इतना फ्लिक करकर के अपने रिस्ट पावर्फुल कर लिये हूं उसके लिए चकाँ वार रहा कुंसी बड़ी बात है भाई देशी मखण ते लसी पीणा ले या मुंडा ते अंग्रेजन उपेल दा पर अगया वो भी सुतर है यार यह मैंने क्यों ऐसे किया क्या जरूरत ही फ्रिटापुर्ण ने मुझे क्या जरूरत ही क्यों मैं मत्ठा लगा लिया पंजाबी के साथ यह तो बंग्डे दाल दाल के म पेटा होनेवाली है सफा ही होने वाली है और बाइं निक्स बॉल ला रहा है तीसरी बॉल आए scen के सारे पैसे आज उड़ादूंगा बॉलों पर में हाई कि वरंड dessert की सारी फीज़ा आज ही वसूलेत si लेगी लेया तीसरी बॉल अभी वो सोच रहा है ये वुमिन क्रिकेटर आ रही है बॉलिंग कराने के लिए आ रही है तीसरी बॉल और तीसरा लम्मा पोला कि अउडों करें पोघ्या कि अवल्च। अव अवार करेंग montón कि अवल्च। अवल्च। ? इव भूल्च। अढ़ाग तेज ये ये विव पूख। मनारे हैं मिलेखर कहीं है इस भालेखर है मिलेखर के ब्ली आ की शरने की कम से इस वेल خॉष। यह सहरा आ कर दो लोगेटर है झात एप चोच रख रूड़ से चाछंच चार्व,श्विये सबस्क छी तर गड़िए फुल टॉस ओ ओ ओ यूवराज सिंक टुर्णिग इड ओन ये ऐसा पॉइंट है बॉलर की करियर में जाओ वो ये सोच रहे कि यार मैं स्पिनरी बन जाता क्यों मैं फास बॉलिंग की फुल टॉस भी देदी उपर से गिफ्ट ये लो ये लो पाजी ये लो मारो ये वला भी प्यार से मार रहा है आई पांची गेंद कराने के लिए आ रही है कि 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 उंकरीब है वो ङूल यटुू बुम बुम और नी और नी पर एलेवन दिलिवरीज इस अपने सुम्वेर चाह्ट क्या फिलिंग होगी बॉय क्या फिलिंग सेविटी टूम्हें अपने इस अपने प्यार से मार है वह पहला वाला तो मॉंस्टर दो सो एक हो गया वाई और काथ से बढ़ गया टार्गेट है आ रहे थका आ रहे आ रहे आ रहे आ रहे आ रहे है यह वोई आप बोलना है यह है यह पर भी लुक यह तो वया ना कार्णेज यह तो वह गया हमारे पाजी का यूवराज सिंग्वा उटके क्या कह सकते हैं, वोट six sixes, okay, that was just pure class, there was no such thing as, you know, आंके बंद करके गुमाना, off-volleyball को off पर मारा, middle-volleyball को straight मारा, और leg-volleyball को leg पर मारा, ये हो गया, ये उबराज सिंके छे चके, अब चेक करते हैं, हम लोग जो कल रात को मेरा खाल, West Indies के बैट्समन कारें पॉलाट ने हमार I am a fastballer, this is a right-handed batsman against a off-spinner or leg-spinner, is it there baller? I think it's a leg-spinner or off-spinner, doesn't matter, six-chakai maare, इतना पते, पेल दिया, फकड़SpDr. पकड़ के पेला है, पतकक के पेला हैं, वलके, लट्स को, लट्स को यह तो हाई गई है लंबी नहीं गई यह इस हाई सम दिस्तंस साड़े छे फुट के लंबे लंबे वेस्ट इंडियन बैट्समन आजा बिटा ओधा बिटा ओधा बिग वन वह पावर वेस्ट इंडियन पावर पहल दिया भाई ओधा इस बिग अस बिग अस लास वन उत्री से शगल देखो पट गई है यह शगल देखो यह बंदा यह अपने जितनी भी इसकी जिनकी के चोशे से ना कि इसने यहां पर आके यह बना अब यह सुतरों के काश में पिनर ना होता काश में सिरल भी इटसमन होता HA क्यों कि देखो थो फासभल्ओंर को भी छ।द चांगे पड़ शकते हैं लेकिं ध्योग्ये इसकरों की काश में पिनर ना होता और कुछ पी ओता के ूए औफ थ 112, 112 meter, 4x4, oh man, on one knee, और याया पांचवा चक्का, oh goodness, oh goodness, गई बाल गई, लास वाला, oh flag six, six sixes for Kyron Pollard, flat six, take a bow, Kyron Pollard, let's go, let's go, आप ये थेको, इसको इतना मारा है के बाद में दोनों मिदल पे खड़े हो के ना हस रहे तो बालो के पर, यार मिस्कीन, I mean, if you compare the two sixes, obviously, Yubraat Singh वाला ज्यादा स्पाइसी है, ज्यादा गिवन दो मोमेंट जैना, it makes bigger impact, because one, it is a world cup match, second, it was against a stronger opponent, which is England, and third, it was in a situation where he was getting sledge, तो Yubraat Singh को sledging हो रही थी, उसे जए छे वालो पे छे चाक है, पहले, जो clean hits, really, really classy sixes there were, and जो अगर आप पॉलाट के साथ, compare करो, तो पॉलाट के sixes, they were really powerful, even though they were not very classy, जिस तरह Yubraat के थे, but पॉलाट के भी कम नीते हो, भाई, मतलब बंदा जाओ मारता है ना, तो फिर ball जाती रहती, आती ही नहीं है, और against spinner, I guess, at home ground, it is like a more comfortable way, खेर, छे चके मारना कोई छोटी मोटी बात नहीं होती, 6-6 ball पे मारना एक ओर में, it is a huge feat, but if you compare to the two scenarios, I would suggest के Yuvraat Singh का जो थाना, वो पला काफी बाहरी है, क्योंके, given the whole scenario, giving the whole situation, so guys, this was my reaction on Yuvraat Singh's 6-6s versus Kyron Polat 6-6s, let me know in the comment section, which one do you like, and which one do you prefer to watch, again and again, और अगर आप चाल पे फरस्टाव हैं, तो please guys, make sure to leave a like, और सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब करोगे तो आके धन्दा चलते हैं, thank you so much for all the support, take care, चाओ,